नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। India Post ने Staff Car Driver के पद पर निकाली रिक्तियां। India Post ने Staff Car Driver के पद के लिए कुल मिलाकर बारह पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास ड्राइविंग लाइसेंस और अनुभव के साथ दसवीं पास होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार दस मार्च दो हजार इक्कीस तक India Post की आधिकारिक website W W W dot India post dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेबलिंक पर जाकर ले सकते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने छत्तीसगढ़ और बिहार में दो नए केंद्रीय विद्यालय का किया उद्घाटन। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने छत्तीसगढ़ और बिहार में दो नए केंद्रीय विद्यालयों का किया उद्घाटन। बीते दिन बिहार और छत्तीसगढ़ को नए केंद्रीय विद्यालयों की बड़ी सौगात मिली है, जिसको केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने यह सौगात देते हुए कहा है कि नई शिक्षा नीति में केवल किताबी ज्ञान के बजाय व्यवहारिक ज्ञान पर भी जोर दिया गया है। उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि विद्यार्थियों के लिए कक्षा छह से ही वोकेशनल ट्रेनिंग की सुविधा प्रदान की जाएगी, जिसमें इंटर्नशिप भी जुड़ी होगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी स्कूल स्तर पर सिखाया जाएगा। केंद्रीय मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से केंद्रीय विद्यालय बेतिया और केंद्रीय विद्यालय कोरबा छत्तीसगढ़ का उद्घाटन किया है। इस मौके पर उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री के विजन के अनुरूप जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति हम लेकर आए हैं, उसमें स्कूली शिक्षा में बड़ा परिवर्तन आने की उम्मीद जताई गई है। बिहार के छह जिलों के डी एम को किया जाएगा सम्मानित। बिहार में जल्द ही छह जिलों के डी एम को सम्मानित किया जाएगा। इतना ही नहीं, इस दौरान बारह आई ए एस अफसरों को भी पुरस्कृत किया जाएगा। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से राष्ट्रीय पुरस्कार की घोषणा के बाद गुरुवार को बिहार के लिए राज्य स्तरीय पुरस्कारों की घोषणा भी कर दी गई है। बिहार के छह जिलों के डी एम को सम्मानित किया जाएगा। इसके साथ ही छह अन्य आई ए एस अफसरों को भी पुरस्कृत किया जाएगा। आपको बता दें, राज्य स्तरीय पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ जिला निर्वाचन के रूप में औरंगाबाद, खगड़िया, कटिहार, गया, मुजफ्फरपुर के डी एम का चयन किया गया है, जिन्हें सम्मानित किया जाना है। बिहार विधान परिषद के द्विवार्षिक और उपचुनाव एवं बिहार विधानसभा आम निर्वाचन दो हज़ार बीस में प्रभावी प्रबंधन के लिए संजय अग्रवाल का चयन किया गया है। अब झूठ या भ्रम फैलाने वाले पोस्ट करने वालों की अब खैर नहीं। सोशल मीडिया पर मंत्री और अफसरों को बुरा भला कहने वालों की लंबी कतार देखने को मिल जाती है। वहीं अब सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक और अभद्र टिप्पणी करने वालों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आर्थिक अपराध इकाई के ए डी जी नैयर हसनैन खान ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि झूठ या भ्रम फैलाने वाले पोस्ट करने वाले लोग, समूह और संस्थाएं भी इस कार्रवाई और जांच के दायरे में आएंगी। इसके साथ ही हिंदी लिखने वाले और I T act के तहत मामला दर्ज किया जाएगा। सरकारी ठेका लेने के लिए अब देना होगा प्रमाण पत्र। सरकारी ठेका लेने की इच्छा रखने वाले लोगों की राह अब आसान नहीं होने वाली है। सरकार की तरफ से जारी किए गए ताजा जानकारी के अनुसार सभी तरह के सरकारी ठेके में चरित्र प्रमाण पत्र को अब अनिवार्य कर दिया गया है, जिसके बाद अब किसी भी ठेका को लेने से पहले ठेकेदार को एस पी कार्यालय में जारी किया गया चरित्र प्रमाण पत्र को जमा करवाना अनिवार्य कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इंडिगो के स्टेशन प्रबंधक रुपेश कुमार सिंह के गुजर जाने के बाद राज्य सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। मुख्य सचिव दीपक कुमार की अध्यक्षता में गुरुवार को मुख्य रूप से ठेकेदारों को दिए जाने वाले चरित्र प्रमाण पत्र को लेकर बैठक का आयोजन करवाया गया था, जहां इस पर मुहर लगाई गई है। बिहार में विधायक जी को जोड़ा जाएगा डिजिटली। उन्नीस फरवरी से चौबीस मार्च तक होने वाले बजट सत्र को लेकर बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने विधानसभा सचिवालय के सभी अधिकारियों के साथ बैठक की थी, जिसके तहत उन्होंने अफसरों को हिदायत दी है कि पहली बार चुनकर विधानसभा पहुंचे विधायकों को किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, जिसका ख्याल विधानसभा सचिवालय को रखने की हिदायत दी गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अब तक सत्रहवीं बिहार विधानसभा में एक सौ चार सदस्य पहली बार चुनकर सामने आए हैं। हालांकि फिलहाल इन्हें विधायी कार्यों की कोई जानकारी नहीं है, जिन्हें अब ईमेल और व्हाट्सएप के माध्यम से सारी जानकारी दी जाएगी। Bihar board के परीक्षार्थी अब जल्दी नहीं छोड़ सकेंगे हॉल। Bihar board में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों के लिए नए नियम कानून को लागू कर दिया गया है, जिसके बाद अब इन नियमों का पालन छात्रों को करना भी अनिवार्य कर दिया गया है, जिसके तहत Bihar board ने परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों के लिए परीक्षा हॉल को छोड़ने के समय का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत अब छात्र परीक्षा शुरू होने के एक घंटे पंद्रह मिनट या एक घंटे तीस मिनट के बाद ही परीक्षार्थी को कक्ष छोड़ने की अनुमति दी जाएगी, जिसके बाद पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर परीक्षार्थियों को देना होगा। बोर्ड की माने तो पचास फीसदी वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर देने के बाद ही छात्रों को परीक्षा हॉल छोड़ने की अनुमति दी जाएगी। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे Narasimha Rajput की। बिहार में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, इसका प्रमाण समय समय पर मिलता भी रहा है। इसी कड़ी में आज हम Narasimha Rajput की बात करेंगे। Narasimha Rajput का जन्म आज ही के दिन साल उन्नीस सौ सत्तर को बिहार के सासाराम जिले में हुआ था। Narasimha Rajput एक भारतीय फिल्म निर्देशक और निर्माता है, जिन्हें हिंदी सिनेमा में टॉम डिक और हैरी रामा रामा क्या है ड्रामा जैसी फिल्मों के लिए जाना जाता है। उनके निर्देशन करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ अंठानवे से हुई थी, जिसके बाद तब से लेकर अब तक उन्होंने कई फिल्मों का निर्देशन भी किया है। नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव और चिराग पासवान को बताया पॉलिटिकल टूरिस्ट। जदयू के पूर्व मंत्री नीरज कुमार ने हाल ही में तेजस्वी यादव और चिराग पासवान को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि तेजस्वी यादव और चिराग पासवान पॉलिटिकल टूरिस्ट है और क्वार्टरली एग्जाम देने वाले विद्यार्थी हैं। विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस में जनता ने उन्हें उनकी राजनीतिक औकात बता दी है। नीरज ने आगे तेजस्वी यादव की धन्यवाद यात्रा को लेकर भी तंज कसा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि आज तक तेजस्वी ने कोई यात्रा पूरी नहीं की है जो आज वो करेंगे। तेजस्वी यादव और चिराग पासवान क्वार्टरली परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी हैं। बिहार में जब भी आपदा आई है तब तब इन दोनों नेताओं को बिहार से गायब देखा गया है। चुनाव परिणाम से नाखुश होकर वो दिल्ली की तरफ कूच कर गए। पप्पू यादव ने तेईस जनवरी को किसान न्याय मार्च निकालने का किया ऐलान। जहां प्रमुख पप्पू यादव कई दिनों से किसानों के हित में अपनी आवाज उठाते देखे गए हैं, वहीं अब किसानों के हित में एक बार फिर से पप्पू यादव ने तेईस जनवरी को किसान न्याय मार्च निकालने का ऐलान किया है। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि जब तक केंद्र सरकार किसानों की सभी मांगों को नहीं मान लेती है तब तक हमारी पार्टी किसानों के समर्थन में खड़ी है और रहेगी। उन्होंने आगे यह भी कहा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के मौके पर निकाले जाने वाले इस मार्च में हम बिहार में बढ़ते अपराध और छात्रों के मुद्दे को भी उठाने वाले हैं। इसके साथ ही उन्होंने बिहार में बढ़ रहे अपराध को लेकर चिंता व्यक्त की है। साथ ही रुपेश सिंह मामले में उन्होंने सी बी आई जांच की भी मांग की है। तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दी खुली चुनौती। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को खुली चुनौती दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि साठ घोटालों के सृजनकर्ता, अपराधियों के संरक्षककर्ता, अनैतिक और अवैध सरकार के कमजोर मुखिया हैं। बिहार पुलिस अपराधियों को बचाने का काम करती है और निर्दोषों को फंसाने का काम करती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को खुली चुनौती है कि हिम्मत है तो मुझे गिरफ्तार करे। इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को हिटलर भी करार कर दिया है। आपको बता दें, यह बवाल सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट करने को लेकर कार्रवाई करने के आदेश के बाद सामने आया है। Gautam Gambhir मोइनुल हक स्टेडियम की सूरत बदलने के लिए दिखे गंभीर। पटना के मोइनुल हक स्टेडियम के कायाकल्प को लेकर Gautam Gambhir अब एक्शन मोड में दिखाई दे रहे हैं, जिसके तहत अब गंभीर से बीते दिन बिहार के कला संस्कृति मंत्री मंगल पांडे ने मुलाकात की थी और स्टेडियम में सुधार को लेकर जरूरी सुझाव की मांग भी की थी। इस दौरान उनके साथ कई एक्सपर्ट भी मौजूद थे। विभाग की तरफ से इसको लेकर यह कहा गया है कि मोइनुल हक स्टेडियम में फिर से अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम के रूप में इसे विकसित किए जाने की तैयारी जारी है। कभी देश के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में शुमार रहे मोइनुल हक स्टेडियम दो दशक से भी ज्यादा समय से दुर्दशा का दंश झेल रहा है। स्टेडियम में उपलब्ध सुविधाएं पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। वहीं स्टेडियम के चारों तरफ अतिक्रमण भी हो चुका है। सालों तक स्टेडियम राज्य की राजनीति का शिकार होता रहा है। वेब सीरीज तांडव की चिराग पासवान ने की निंदा। वेब सीरीज तांडव को लेकर शुरू हुआ तांडव रुकने का नाम नहीं ले रहा है। सीरीज मेकर के माफी मांगने के बावजूद भी इस मुद्दे को लेकर बहस अभी भी जारी है। वहीं इस मुद्दे पर चिराग पासवान ने भी अपना बयान जारी किया है। साथ ही वेब सीरीज की निंदा भी की है। इतना ही नहीं, उन्होंने दोषियों पर सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। इसको लेकर चिराग ने कहा है कि धर्म विशेष का इसमें उपहास उड़ाने का प्रयास किया गया है। मुझे लगता है कि यह सरासर गलत है। भगवान शिव का जिस तरीके से इसमें उपहास उड़ाया गया है और विभिन्न जिस तरीके से जिन मुद्दों को हाईलाइट किया गया है, जिस तरीके से उस पूरे प्रकरण को ग्लोरीफाई करके इसमें दिखाया गया है, ये सरासर गलत है। पटना नगर निगम की बैठक में होल्डिंग टैक्स बढ़ाने पर बनी सहमति। लगभग अट्ठाईस सालों के बाद पटना नगर निगम ने होल्डिंग टैक्स में वृद्धि करने की बात कही है, जिसके तहत इस टैक्स में लगभग तीस प्रतिशत की वृद्धि का फैसला लिया गया है। इससे पहले साल उन्नीस सौ तिरानवे में इसमें वृद्धि की गई थी। नगर विकास विभाग ने इस प्रस्ताव पर मुहर लगा दी है, तो शहरवासियों को तीस प्रतिशत अतिरिक्त होल्डिंग टैक्स का बोझ पड़ सकता है। नगर निगम की हुई बैठक में प्रस्ताव को सांसद रामकृपाल यादव के विरोध के बावजूद अलग तरीके से पास करवाया गया है, जिसके तहत अब साल दो हज़ार चौदह से बीस तक दो बार होल्डिंग टैक्स की वार्षिक किराया दर में वृद्धि होगी। Hanuma Vihari ने राहुल द्रविड़ को लेकर किया खुलासा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले गए टेस्ट मैच में भारतीय टीम को जीत मिली थी, जिसके बाद से टीम को हर तरफ से खूब वाहवाही भी मिल रही थी। वहीं इस बीच खिलाड़ियों ने भी कई बातों का खुलासा किया है। इसी क्रम में सिडनी टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों और जीत के सामने खड़े रहकर टीम इंडिया की हार को टालने वाले Hanuma Vihari ने भी बड़ा खुलासा किया है। विहारी ने बताया है कि हैमस्ट्रिंग में दर्द के बावजूद उनके द्वारा खेली गई पारी के बाद हनुमा को राहुल द्रविड़ का स्पेशल मैसेज आया था। रविचंद्रन अश्विन के साथ मिलकर Hanuma Vihari ने साढ़े तीन घंटे बल्लेबाजी की थी और एक सौ इकसठ गेंद का सामना करने के बाद तेईस रनों की पारी खेली थी। चोटिल होने के बाद इस तरह की पारी खेलने पर इस भारतीय बल्लेबाज की जमकर तारीफ भी हुई थी। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार अब सोशल मीडिया पर झूठ या भ्रम फैलाने वाले पोस्ट करने वालों पर सरकार की तरफ से दिखाई जाने वाली सख्ती का फरमान सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।